नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं पशु परिचर एग्जाम को लेकर। सभी को पता है बी पार्ट जो कि इम्पोर्टेंट है पशु परिचर एग्जाम को लेकर। तो लास्ट के अंदर हम बी पार्ट के, ऐसा तो है नहीं कि हम विस्तार से पढ़ सके, तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आ रखे हैं पशुपालन से संबंधित, और यहाँ से लगभग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। लगभग 970 क्वेश्चन है। टारगेट रहेगा कि आधे घंटे के अंदर 970 क्वेश्चन वन लाइनर क्वेश्चन है, तो फटाफट पढ़ेंगे। वीडियो स्किप नहीं करना है और पूरा वीडियो देखना है अगर आप पशु परिचय की तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। वन लाइनर में है और सारे क्वेश्चन पढ़ने हैं, तो शुरुआत करते हैं। एक बार ही करेंगे, जैसे कि आपको एक बार याद हो जाए, तो ये रिवीजन बेस पे है, ठीक है। चलेगा चलेगा, बात करते हैं, शुरुआत करते हैं। गाय की यौन क्रिया को सेवरिंग कहते हैं। प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता सबसे ज्यादा पंजाब के अंदर है। दूध का पाश्चुरीकरण तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर 30 मिनट तक होता है, यानी 30 मिनट तक अगर उसको गर्म करता है तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर उसका पाश्चुरीकरण हो जाता है। चोकला नस्ल की जो भेड़ है वो झुंझुनू क्षेत्र में पाई जाती है। इसका जो चोकला नस्ल की भेड़ का संकरण किया गया था, इसको संकरण के लिए कौन सी भेड़ चुनी गई थी, तो चोकला नस्ल की भेड़ को चुना गया था, ये ध्यान रखना। प्रजनन राज्य अनुसंधान केंद्र कहाँ है? मालपुरा, मालपुरा के अंदर है। कहाँ पर है? मालपुरा के अंदर है। यहाँ पर किसका केंद्र है? भेड़ का प्रजनन केंद्र है। सबसे ज्यादा ऊन कौन सी भेड़ देती है? जैसलमेरी भेड़ देती है। ध्यान रखते हुए चले, जैसलमेरी भेड़ देती है, ठीक है। चलेगा, फटाफट पढ़ेंगे। ऐसा मत कहना कि सर आप जल्दी जल्दी पढ़ा रहे हैं, क्योंकि रिवीजन बेस है और एग्जाम आपके नजदीकी है, ठीक है। चलेगा। गोरक्षा, गोरक्षा वर्षा उन्नीस सौ पंचानवे, बागड़ी नस्ल की भेड़ सबसे ज्यादा पाई जाती है अलवर के अंदर। राजस्थान पशुपालन विभाग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन, nineteen forty seven, nineteen forty seven, याद रखिएगा, साथ साथ बोलते रहे, nineteen forty seven, nineteen forty seven, ठीक है। चलेगा, आगे बात करते हैं। होलिस्टिक, होलिस्टिक एवं रेड ये गाय की नस्ल है। होलिस्टिक एवं रेड गाय की नस्ल है, ये विदेशी नस्ल है गाय की, ठीक है। इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। होलिस्टिक एवं रेड गाय की नस्ल है। भैंस का मांस बुफल कहलाता है और भेड़ का मांस मटन कहलाता है। भेड़ का मांस मटन, भेड़ का मांस मटन, ध्यान रखें। चलिए आगे बात करते हैं। भैंस, भैंस अगर युवा मादा के रूप में इसको बोलते हैं H E I F E R heifer, ठीक है। सबसे ज्यादा कुक्कड़, कुक्कड़ यानी कुक्कड़ कहाँ पर मिलेंगे आपको? यूपी के अंदर मिलेंगे। कुक्कड़ यानी मुर्गी को कहते हैं, मुर्गी पालन किया जाता है, वो कहाँ मिलेंगे? यूपी के अंदर मिलेंगे। राजस्थान के अंदर सबसे ज्यादा अंडा उत्पादन होता है अजमेर के अंदर, ठीक है। अंडों की टोकरी अजमेर को कहते हैं, ये ध्यान रखना। चलेगा फटाफट। घी, घी भंडारण, घी भंडारण यानी घी का भंडारण कितने डिग्री टेम्परेचर पर किया जाता है? तो पांच डिग्री सेंटीग्रेड, पांच डिग्री सेंटीग्रेड, जीरो से पांच डिग्री सेंटीग्रेड। चलेगा दोस्तों, चलते हुए रहना है और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हुए चलना है आपको, क्योंकि पूरा आज होने वाला है, यानी एक हजार क्वेश्चनों का ये संग्रह है और कम टाइम में करेंगे।
सीप एंड वूल ट्रेनिंग संस्थान कहाँ पर है? जयपुर के अंदर। सीप एंड वूल ट्रेनिंग संस्थान कहाँ है? जयपुर के अंदर है। हिमकृत वीरी बैंक कहाँ है? बस्सी के अंदर। बस्सी कहाँ पर है? बस्सी, ठीक है। चलेगा आगे बात करते हैं, ठीक है, जयपुर के अंदर है। आगे चल, आगे बात करते हैं ऑपरेशन फ्लड। तो ऑपरेशन फ्लड की बात करें तो ग्रामीण दूध उत्पादकों एवं शहरी उपभोक्ताओं में संबंध स्थापित करता है ये, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? दूध से संबंधित है। राष्ट्रीय मत्स्य बीज फॉर्म कहाँ पर है? भीमपुर, भीमपुर, ध्यान रखना आपको। आगे बात करते हैं, झुंड में मादा पशु के मध्यकाल की पहचान करने वाला सांड, जिसको हम बोलते हैं टीजर बुल, ठीक है। मादा की पहचान करने वाला सांड कौन सा है? टीजर बुल, ठीक है। यानी उसकी ओर मादा की ओर आकर्षित हो जाता है, तो वो अपने आप पहचान हो जाती है झुंड के अंदर, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखो बात करें अगर वीर्य को तनु बनाने के लिए उसमें मिलाया जाता है, अंडे की जर्दी मिलाई जाती है, ठीक है, ऊपर वाली जो जर्दी होती है वो मिलाई जाती है वीर्य को तनु बनाने के लिए। बात करते हैं बीसवीं बीसवीं जनगणना की, तो देखिएगा मुर्गी, मुर्गी का टेम्परेचर होता है 106 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। मुर्गी कितनी है? चौदह पॉइंट छह मिलियन है, और मांस में प्रोटीन होता है इनके सोलह से लेकर सोलह से लेकर बाईस बाईस प्रतिशत। चलो आगे बात करते हैं, बरसीम एवं लूसण, लूसण चारा ये रबी के मौसम में उगाया जाता है, सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है बरसीम चारे के अंदर, ठीक है। ये प्रति हेक्टेयर में लगभग 25 से 30 किलो होता है। आगे बात करते हैं, कृत्रिम रूप से मुर्गी के अंडे से चूजा प्राप्त करना क्या कहलाता है? इंक्लूबेशन, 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 चूजा प्राप्त करना। बछड़ों की, बछड़ों की बदिया को बोल, दो वर्ष की होती है उसको बोलते हैं। ब्लैक क्वार्टर बीमारी ये गोवंश के अंदर होती है। ब्लैक क्वार्टर लंपी बीमारी भी गोवंश के अंदर मिली थी, आपको पता हो तो। जहर बाद रोग ये जीवाणु द्वारा होता है, जीवाणु रोगजनक का नाम है क्लोस्ट्रीडियम, ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम। एक टिटनेस बीमारी होती है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, तो ये है यहाँ पर जीवाणु, ये अलग है, जहरबाद रोग, ठीक है। इसका रोगजनक कौन सा है? क्लोस्ट्रीडियम। एक आता है फड़रिया, यानी फड़ फड़ फड़रिया रोग है, ये भेड़ के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाता है, ठीक है। सबसे बड़ी बात आगे बात करते हैं, किस बीमारी में पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है? ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंथ्रेक्स बीमारी है जिसके अंदर बिल्कुल भी पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता है, एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स, ठीक है। चलिएगा आगे बात करते हैं, वो कौन सा ज्वर है जिसमें गाय भैंस के भीतर या शरीर में का तापमान कम हो जाता है, यानी वो कौन सा ज्वर है, यानी उसके शरीर का तापमान कम हो जाएगा, टेम्परेचर कम हो जाएगा, तो मिल्क फीवर, मिल्क फीवर कौन सा है? मिल्क फीवर। दूध बुखार बीमारी, दूध बुखार बीमारी कौन सी है? यानी उपापचयी क्रियाएं गड़बड़ हो जाती है और कैल्शियम की कमी से ये होता है दूध बुखार बीमारी। एचएस रोग का कारक कौन सा है? तो पास्चुरेला माल्टोसिडा, पास्चुरेला माल्टोसिडा है। गलघोटू ये जीवाणु के वजह से होता है रोग, ठीक है। आगे बात करते हैं फटाफट, चलो भाई, बिल्कुल अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहे और वीडियो को शेयर करते रहे कि यहाँ से आपको क्वेश्चन पक्का मिलेंगे, ठीक है। पशु की आंत में कृमियों को मारने के लिए कितने प्रतिशत के कॉपर सल्फेट गोल का प्रयोग किया जाता है? एक प्रतिशत, एक प्रतिशत, एक प्रतिशत, यानी जैसे बच्चों को दी जाती है ना गोलियां पेट के कीड़े मारने के लिए, इसी प्रकार पशु को भी दिया जाता है क्या? कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट एक परसेंट दिया जाता है, ठीक है।
आगे बात करते हैं, ये देखो कॉपर सल्फेट का प्रयोग जख्मों के उपचार में भी सहायक है, ये ध्यान रखना। भेड़ को कृमि के प्रकोप से बचाने के लिए उपयोग किया जाता है नीला थोथा, नीला थोथा प्रयोग किया जाता है भेड़ को कृमि के प्रकोप से बचाने के लिए, कीड़ों के प्रकोप से बचाने के लिए। कीड़े लग जाते हैं ना भेड़, भेड़ के। है है क्या, एक घास है, ठीक है, एक सूखी घास है। इसका जो सूख पदार्थ मतलब सूखी हुई घास, इसका, इसकी मात्रा होती है पचासी से नब्बे और इसमें नमी पाई जाती है पंद्रह से बीस परसेंट, ठीक है, चलेगा। हे मेडिंग क्या कहलाता है? चारे का परीक्षण करना, यानी चारे की गुणवत्ता की जांच करना, ठीक है, वो कहलाता है परीक्षण। इसके अंदर सुख, सुख और नमी, यानी शुष्क, शुष्क पदार्थ यानी शुष्क की मात्रा कितनी है, नमी की मात्रा कितनी है, तो वो कहलाता है हे मेडिंग। चलो भाई आगे बात करते हैं। चलो भाई, साइलेज में किण्वन द्वारा लैक्टिक अम्ल, ठीक है, लैक्टिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, यानी इस, इसमें मीठे साइलेज की मात्रा सबसे ज्यादा होती है, किसमें? लैक्टिक अम्ल में, ये ध्यान रखना। देखो अच्छे साइलेज हरे चारे का पोषण, यानी अच्छे साइलेज के अंदर हरे चारे का पोषण कितना होता है, यानी अच्छे साइलेज की गुणता यह है कि उसमें हरा चारा होता है अस्सी से पिचासी प्रतिशत, ठीक है, अस्सी से पिचासी प्रतिशत ये साइलेज का गुण है, ठीक है। सूखा पदार्थ होता है इसमें चालीस प्रतिशत। उन फसलों का, उन फसलों का जिसका कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सबसे ज्यादा हो, ऐसी फसलें जिनमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अगर ज्यादा हो तो वास्तव में वो अच्छा साइलेज है। अच्छी साइलेज का पीएच कितना होता है? चार पॉइंट दो से चार पॉइंट पाँच, चार पॉइंट दो से चार पॉइंट पाँच। चलो बारह सप्ताह के अंदर साइलेज का चारा ये तैयार हो जाता है। विधि क्या है? चारे का हरी अवस्था में परीक्षण करते हैं और पशुओं को भोजन दो बार के अंतराल में, यानी देखो दो बार देते दस घंटे के अंतराल में दिया जाता है साइलेज का चारा, ठीक है। साइलो खाई यानी गड्ढो, ठीक है, ये इसका अर्थ है। चलो आगे बात करते हैं। मुर्गी के अंडे में कवच कुल अंडे के भार का आठ से ग्यारह प्रतिशत होता है, यानी मुर्गी का जो अंडा होता है, अंडे का कवच होता है, वो आठ से ग्यारह प्रतिशत उसका भार होता है कुल अंडे की तुलना में। चलो आगे बात करते हैं। मुर्गी के अंडे को कृत्रिम ढंग से, ढंग से सहने के लिए पहले, दूसरे या तीसरे सप्ताह के लिए सर्वाधिक तापमान। आपको पता है मुर्गी के अंडे को कृत्रिम रूप से रखा जाता है तो उसके लिए टेम्परेचर कितना चाहिए? सौ डिग्री, सौ ये फ़ारेनहाइट है, सौ, एक सौ एक, एक सौ दो डिग्री फ़ारेनहाइट, सेंटीग्रेड में होगा तो जल जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है, फ़ारेनहाइट है। कृत्रिम विधि में मुर्गे के अंडे का टेम्परेचर होता है सैंतीस पॉइंट पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, चलेगा। सौ ग्राम अंडे के अंदर एक सौ साठ कैलोरी होती है, ठीक है, ध्यान रखना। मुर्गा, मुर्गा में, मुर्गे में क्या होता है? मूत्राशय अनुपस्थित होता है, ठीक है। हम्म। चलेगा आगे बात करते हैं। मुर्गे के अंदर मूत्राशय अनुपस्थित होता है, ध्यान रखना। पक्षियों के अंदर भी अनुपस्थित होता है, उसमें, उसमें मूत्राशय की जगह यानी उसमें मूत्राशय क्या नहीं होता है, वो होते हैं अमीनोटेलिक, ठीक है।
कुक्कड़ आहार फियर यानी पाँच पॉइंट पाँच प्रतिशत। आगे बात करते हैं, चलिए आगे बात करते हैं। मुर्गी, प्रमुख बीमारी रानीखेत है, रानीखेत की बीमारी मुर्गियों में होती है, सभी को पता। मुर्गी का अंडा दस सप्ताह में देने योग्य हो जाता है और बिलोने की खली खिलाई जाती है। बिल्कुल बिलोणो रे बिलोणो फिर खली खवाड़ है कि नहीं मुर्गा ने। अंडे का भार अट्ठावन ग्राम होता है, ध्यान रखना। देखो पोल्ट्री में पैर की अंगुली का पक्षाघात एक पोषण संबंधी बीमारी है जो कि विटामिन बी की कमी से होता है। विटामिन बी का पूरा नाम बेरी बेरी। चलो भाई आगे, और बी सिक्स तक, बी ट्वेल्व तक, बी अठारह तक चलता है ये, ध्यान रखना। बी सिक्स पायरोडॉक्सिन। चलो आगे बात करते हैं। गाय के घी में वर्षा होती है नाइन्टी प्रतिशत, बिल्कुल गाय के घी में वर्षा निन्यानवे प्रतिशत होती है, ठीक है। आगे बात करते हैं वर्षा गाय के, देखो घी के अंदर निन्यानवे प्रतिशत तो वैसे भी वर्षा होती है। यहाँ पर बात करें गाय के घी में चार से पाँच प्रतिशत और मक्खन में वर्षा होती है अस्सी प्रतिशत और खोया में प्रोटीन होता है बीस प्रतिशत। चलो आगे बात करते हैं। दूध में प्रोटीन कोलाइडी निलंबन के रूप में होता है, यानी कोलाइडी निलंबन के रूप में दूध में प्रोटीन होता है। दूध में अम्लता परीक्षण सोडियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा किया जाता है। दूध में स्टार्च मिलावट की जांच आयोडीन विलयन से, आयोडीन के टीचर विलयन से इसकी जांच की जाती है। किससे? दूध में स्टार्च की उपस्थिति का पता लगाने के लिए, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। दूध नमूने में गाय दूध या भैंस दूध की पकड़ कैसे? देखो गाय के दूध, आपको पता है डेयरी पे जाते हैं कि ये गाय का दूध है, ये भैंस का दूध है, कैसे पता लगाते हैं? तो ध्यान रखना हंसा परीक्षण। कौन सा परीक्षण? हंसा। ऐसा नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते हो आप गाय का दूध लेकर के दोगे भाई मैं तो भैंस का दूध लेकर आया, वो फैट चेक कर लेंगे, ठीक है। दूध में स्ट्रिप कप टेस्ट द्वारा किस बीमारी का पता लगाया जाता है? तो ध्यान रखना मैस्ट मैस्टाइटिस। कौन सा है? मैस्टाइटिस। चलो आगे बात कर लेते हैं। ये सारे क्वेश्चन आ रखे हैं दोस्तों, मैं स्पीड में पढ़ा रहा हूँ इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपकी रिवीजन हो जाए। चाहूँ तो मैं आराम से भी पढ़ा सकता हूँ, परंतु अभी आपके एग्जाम नजदीक नजदीक है तो बिल्कुल चलो। और क्वेश्चन भी ज़्यादा है। नए बछड़ों को खीस पिलाई चाहे, देखो खीस क्या होता है? खीस वही होता है ब्याने के बाद जो पहला दूध निकलता है तो खीस कहते हैं, ठीक है। और दस दिन तक पिलाते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है, ठीक है। और पता हो तो खीस को बेचा नहीं जाता है मार्केट में, शरीर के एक बटा दस भाग के बराबर पिलाई जाती है नए बछड़े को। हैचिंग, हैचिंग अंडों के चूजे से निकलना हैचिंग कहलाता है, हैचिंग। ऋतुकाल में देखो ऋतुकाल शुरू होते ही गायों में गर्भित करना चाहिए, बिल्कुल ये उचित काल रहता है इनका। पिगलेट, सुअर के बच्चे को पिगलेट बोलते हैं, ठीक है। डोगी गाय का डोगी गाय का मस्तक अंडाकार होता है, ये डोगी गाय है, गाय की जाति जिसका जो मस्तक होता है अंडाकार होता है, ये ध्यान रखना। भैंस का वैज्ञानिक नाम है बुबलस बुबे, बुबलस बुबेलिस, ठीक है, बुबलस बुबेलिस, बुबलस बुबेलिस। राज्य मंत्रिमंडल ने पशुधन विकास नीति की घोषणा कब की थी? 17 फरवरी 2010 को, 17 फरवरी 2010 को की थी। सीएम पशुधन निःशुल्क योजना, सीएम पशुधन निःशुल्क योजना की कब शुरुआत हुई? 15 अगस्त 2012 को। सीएम पशुधन निःशुल्क योजना की शुरुआत कब हुई? 15 अगस्त 2012 को। देखो दूध का अपेक्षित घनत्व की बात हमने कर रखी है पहले वीडियो में, ठीक है। कितना होता है? 1.04 लिख रखा है तो भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। Zero point zero point zero two eight लिख रखा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कहाँ तक है? जीरो पॉइंट थर्टी टू तक या 40 तक या 50 तक, ये एवरेज है, ठीक है, एक से डेढ़ तक एवरेज है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। किस नस्ल की भैंस के सिर पर सफेद टीका होता है? सफेद टीके देखा होंगे ना आपके भैंस, भैंस के सिर पर सफेद टीके, कि राम जी ने गर्म टीको लगाना है यार, वो टीको वो है आपके नीली रावी गाय के, भैंस के, सॉरी गरिमा भैंस की नस्ल है, ठीक, ध्यान रखना। बिल्कुल महिला के नाम भी होते हैं, तो ये भैंस की नस्ल है गरिमा, किसी भैंस का नाम रख दिया होगा गरिमा। गोवंश पशुओं में वीर्य के सेचन के लिए कौन सी विधि काम में लेते हैं? तो बिल्कुल रेक्टोवेजाइनल विधि, यानी गोवंश पशु के वीर्य से सेचन के लिए कौन सी विधि काम में लेता है? रेक्टोवेजाइनल। वीर्य में शुक्राणु की संख्या एक गतिशीलता का परीक्षण, यह है बीबी परीक्षण है, ठीक है। पूरा नाम क्या है? ब्रोमोथाइमल ब्लू कैस्टालेज। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? बिल्कुल कमेंट करते रहे। कृत्रिम गर्भाधान में देखो, कृत्रिम गर्भाधान में काम के लिए यहाँ पर बात करें तो लिए जाने वाले वीर्य को कितने डिग्री, मतलब जब देखो कृत्रिम गर्भाधान के लिए जो वीर्य काम में लेते हैं ना, वो कितने टेम्परेचर पर रखा जाता है? ध्यान रखना माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। मुर्गों में बंध्याकरण, मुर्गों में बंध्याकरण केपोनाइजेशन कहलाता है। मुर्गों में भी बंध्याकरण होता है, और पशुओं के अंदर देखो बात करें तो बैलों के अंदर होता है। बंध्याकरण का अर्थ होता है उसका ऑपरेशन करते हैं ना, जिससे कि दूसरी बार, दूसरी बार बच्चा पैदा नहीं कर सके, तो वो कहलाता है बंध्याकरण, ठीक है, केपोनाइजेशन। पशुपालन में साधारणतया सोडियम हाइड्रोक्साइड काम आता है, तो सींग शोधन में मैंने पिछले वीडियो में बताया था, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या काम आता है? सींग शोधन करने में, ठीक है। पशुओं में आंतरिक कृमियों को मारना डीवार्मिंग कहलाता है, ऐसे डीवार्मिंग कहलाता है आंतरिक कृमियों को मारना, ठीक है।
भैंस नहाकर अथवा पानी में तैरकर शरीर के तापमान को नियंत्रित करती है, यानी भैंस क्या करती है, भैंस ये या तो नहाएगी या सारे दिन तालाब में पड़ी रहती है, क्यों? वो अपने टेम्परेचर को कंट्रोल करती है, इसको बोलते हैं वेलोविंग। वेलोविंग क्या बोलते हैं उसको? वेलोविंग। तो बिल्कुल पूछ ले तो बता देना, वेलोविंग कहता है भाई। ऊंट के बोलने की क्रिया गार्गलिंग कहलाती है। ऊंट जब बोलता है ना उसको गार्गलिंग कहते हैं। और ध्यान रखना सर्रा रोग ऊंट ऊंट से संबंधित है, ये भी ध्यान रखना, सर्रा रोग ऊंट से संबंधित है। याद हो गया? चलो भाई आगे चलते हैं। गट शाबाश। आगे बात करते हैं, गर्बर मशीन की गति होती है भाई ग्यारह ग्यारह सौ आर एम पी। खीस में वर्षा होती है चार से पाँच, चार पॉइंट पाँच प्रतिशत वर्षा होती है। प्रोटीन सबसे ज्यादा होता है, पंद्रह से सोलह प्रतिशत तक तो प्रोटीन मिल जाएगा। प्रजनन के उपयोग में आने वाले नर अश्व, अश्व नर अश्व यानी घोड़े, उनको क्या बोलते हैं? स्टेलियन। स्टेलियन तो नाम सुना सुना है ना, बिल्कुल स्टेलियन बोलते हैं। कृषि कार्य हेतु नर गाय को बंध्यकृत करना कहलाता है बुलक। अरे बुलक है, बुल बना दोगे उसको तो बुलक हो गए, ठीक है। भेड़ के शरीर का टेम्परेचर होता है 102 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। घी में विटामिन ए पाया जाता है। अंगोरा ऊन प्राप्त होती है खरगोश से। ओहो, खरगोश की भी ऊन कतरी जाती है, है ना, बिल्कुल कतरी जाती है। बकरी की युवा मादे को बोलते हैं गोए गोटलिंग, ठीक है। कास्टिक पोटास द्वारा पशुओं में सींग शोधन, ये वापस आ गया। कास्टिक पोटास द्वारा सींग शोधन उसके लिए लगभग पंद्रह सात से पंद्रह दिन के अंदर क्या किया जाता है, ठीक है। कुक्कुड़ में पहला स्थान यूपी का है और राजस्थान में अजमेर है, ध्यान रखना। तो कुक्कुड़ मुर्गियां या बतखे हंस टर्की ये साले आते हैं कुक्कुड़ के अंदर, बतखे हैं, हंस है, टर्की है, ये सारा आता है। गाय में मध्यकाल की अवस्था भाई अवस्था होती है ना मध्यकाल की, वो आठ से चौबीस घंटे तक चलती है। आगे बात कर लेते हैं, दही बनाते समय दूध में जामुन की मात्रा एक से तीन प्रतिशत रखते हैं, ठीक है। जामुन की जामुन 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 देवा नहीं, वो जामुन है। वो पशु जिसका एक या एक से अधिक स्थायी दांत गिर गया हो उसे टूका या टूटा मुखा कहते हैं या ब्रोकन माउथ कहते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, पशुओं को चिन्हित करने की टैगिंग, रिगिंग या छल्ला डालना। गायों में छल्ला डाला जाता है ना पीले रंग का, उसको ये किस में डालते हैं? गाय भैंस में डालते हैं। अरे रेड डेन, अरे रेड डेन का उद्गम स्थल डेनमार्क है, रेड डेन, डेन से डेनमार्क, ठीक है। विश्व में विश्व में गाय की सबसे भारी नस्ल है Holstein Friesian, Holstein Friesian, Holstein Friesian गाय की भारी नस्ल है, बिल्कुल दम है, अरे शब्द में भी दम है। दूध में अम्लता और खीस का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट काम में लेते हैं? तो सीओबी टेस्ट है। गाय में प्रथम जो मध्यकाल होता है वो ध्यान रखना छत्तीस से बयालीस मंथ, ये ध्यान रखना, ठीक है, छत्तीस से बयालीस मंथ। घी बनाने के लिए सर्वोत्तम तापमान 110 डिग्री से 115 डिग्री होता है। घी बनाना है तो तापमान इतना रखना पड़ेगा।
फ़ारेनहाइट। प्लास्टिक क्रीम में वर्षा पैंसठ प्रतिशत होती है, दही में कैल्शियम की मात्रा ज़ीरो पॉइंट बारह से ज़ीरो पॉइंट चौदह प्रतिशत होता है। आगे बात करते हैं, जुगाली करने वाले पशुओं में उनके पेट में कौन सा भाग भंडार गृह का कार्य करता है? तो रूमेन भाग करता है भंडार गृह का कार्य, यानी बार बार वही भोजन आता है मुँह में और वो जुगाली करते रहते हैं, ठीक है। रोमंथी पशुओं में आमाशय का प्रथम प्रकोष्ठ क्या कहलाता है? ओमिस, ओमिसम कहलाता है। चलो भाई आगे चलते हैं, चलेगा। जंतुओं का पालन पोषण, देखभाल, ब्रीडिंग, उपयोग का विज्ञान क्या कहलाता है? एनिमल हस्बेंड्री। चलो भाई, खुरपका मुरपका, खुरपका मुंहपका रोग, फुटपाथ है तो औषधि, नीला थोथा, नीला थोथा काम में लो बिल्कुल, यानी पैरों में जब कीड़े पड़ते हैं वो मुँह से खुद जाता है तो मुँह में पड़ जाता है तो मुँह खराब हो जाता है, पैर खराब हो जाते हैं, इसको बोलते हैं खुरपका मुंहपका। ये वायरस जनित रोग है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। पशुओं में गीले हरे चारे को अत्यधिक खिलाने के कारण उत्पन्न विकार जिसको बोलते हैं हम टिम्पेनाइटिस। टिम्पेनाइटिस, टिम्पेनाइटिस क्या है कि बार बार आप गीला या हरा चारा खिलाओगे तो बिल्कुल ये रोग हो जाएगा टिम्पेनाइटिस। ट्रोकार कैनुला, ये आपरा बोलते हैं इसको, ये आहार जनित रोग होता है, ठीक है। पशुओं में पेचिस की बीमारी भी होती है, प्रोटोजोआ के कारण होती है पेचिस की बीमारी, ये ध्यान रखना। सरा रोग मैंने आपको बताया था ऊंट से होता है, इसको बोलते हैं तीव्र सरा रोग, ठीक है। इसका जो रोगजनक है वो ट्रिप्नोसोमा इवानसी है। किस पशु आहार में विषाक्त पदार्थ गोपी पोल पाया जाता है? तो बिनोना, ठीक है। पशु पोषण आहार प्रयोगशाला जामडोली के अंदर है, ध्यान रखिएगा, जामडोली जयपुर। भारतीय कृषि अनुसंधान कार्यालय कहाँ है? नई दिल्ली के अंदर है। सरसों की खड़ी में प्रोटीन की मात्रा 35, अरे सरसों की खड़ी रहे नहीं, तेल निकलने बाद में खड़ बचे हैं तभी तो मैंने कही है 35% प्रोटीन रहे। चलो भाई, पशु मूल का उच्च प्रोटीन युक्त पशु चारा मत्स्य चूर्ण कहलाता है। अजोला फर्न को बोलते हैं। मुर्गी की लेगहॉर्न नस्ल अंडा उत्पादन के लिए जानी जाती है। लेग हॉर्न, लेग हॉर्न होलिस्टिक गाय की नस्ल है, विदेशी, मैंने अभी आपको बताया था। दूध का क्वथनांक सौ, अरे hundred point one five zero degree centigrade लगा देना। ताजे दूध में अम्लता होती है जीरो पॉइंट वन फाइव प्रतिशत, ठीक है। और यार अम्लीय होता है तो चलो। H T S H, H T S T दूध पाश्चरीकरण बत्तीस डिग्री, बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड पर किया जाता है। भेड़ में पशु जाना जाता है तो लैम्बिंग। कुक्कड़ सुधार परियोजना हैदराबाद की है। साइलेज बनाने में नब्बे दिन लगते हैं। और दूध गाय के शरीर का टेम्परेचर ये हो गया, हम पढ़ चुके हैं। सांपों के काटने पर कार्बनिक एसिड काम में लेते हैं। सांप काट लेता है तो कार्बनिक एसिड काम में लेते हैं भाई साहब। जीटीबी टीका फड़फड़िया रोग, फिड़फिड़िया रोग भेड़ों के अंदर होता है, मैंने आपको बताया था बिल्कुल। चलो भाई, परजीवियों का म्यूजियम भेड़, परजीवियों, परजीवियों का म्यूजियम भेड़, पश्चिमा बकरी की नस्ल है बिल्कुल। राजस्थान राज्य की सबसे छोटी बकरी की नस्ल जर, जरखाना है। दूध का अपेक्षित घनत्व ये फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं। ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत हुई थी दूध से संबंधित है उन्नीस सौ सत्तर से अस्सी के मध्य, ठीक है।
बछड़े को माँ के साथ पालना सकलिंग कहलाता है। सकलिंग, सगे कहते हैं ना, सगे है तो बिल्कुल सकलिंग याद कर लेना है। जिस बछड़े की माँ मर जाती है उसे ऑर्फन कॉल्फ कहते हैं। ओ बछड़े की माँ मर गई तो ओ से ऑर्फन काल कहते हैं। देसी घी में वनस्पति घी की मात्रा का पता वाओ वाओ डाइन टेस्ट से किया जाता है। वाओ, देसी घी से आप वनस्पति घी अलग कर रहे हो, वाओ, तो वाओ डाइन टेस्ट कहते हैं। ठीक है, ऐसे बीसवीं बीसवीं की गणना हो गई, मतलब बीसवीं पशु गणना की बात करें तो उस दौरान पशु घनत्व कितना है? एक सौ सासठ पशु प्रति वर्ग किलोमीटर, एक किलोमीटर में एक सौ साठ पशु रहा है। कितना है? एक सौ सासठ। अरे काजरी शेखावटी भैंस के बच्चे देने की क्रिया को बोलते हैं काल्विंग। ठीक है, कोल्विंग। टेटूइंग, टेटू, अरे टेटू गोदे कांडा महीने गाय भैंस सात से पंद्रह दिन के अंतराल में। जब मुर्गी अंडे देना बंद कर देते हैं उसको ब्रूडी कहते हैं। अरे बूढ़ी रहेगी तो ब्रूडी। पशुओं में गर्भवती मादा के में अतिरिक्त आहार देना क्या कहलाता है? फ्लू, फ्लूसिंग, फ्लूसिंग, फ्लूसिंग। वाह, आगे चलते हैं। गाय के दूध में औसत वर्षा होती है तीन पॉइंट सात, गाय के दूध में कम होती है, भैंस के दूध में ज्यादा होती है। भेड़ की कुल इसको बोलते हैं बोविडाइन। गाय में गुणसूत्र कितने होते हैं? साठ होते हैं, ऊँट में होते हैं चौहत्तर। मुर्गी में यौन क्रिया बल अभी हमने पढ़ा था, सेर्विंग कहलाता है। गुणसूत्रों की संख्या नियत बनाता है तो बिल्कुल मियोसिस द्वारा। जब गधे वो घोड़ी का संभोग करते हैं तो जो जाति प्राप्त होती है खच्चर, अरे खच्चर गधे देखे हैं ना, जयपुर सीकर में मिलेंगे आपको बिल्कुल खच्चर गधे। पशु की सबसे अच्छी चयन विधि होती है प्रोजेनी टेस्टिंग। प्रोजेनी टेस्टिंग एक नकलिंग होता है, दूध निकालने की क्रिया को बोलते हैं, हाथों से दूध निकालना। चलो आगे बात करते हैं। संकर नस्ल की गाय की प्रथम बार मद में आने की औसत आयु पंद्रह वर्ष होती है। नकलिंग आगे ना, नकलिंग गाय और भैंस के दूध निकालने की प्रक्रिया कहलाती है। गोमांस के, गोमांस की बंध्याकरण को बोलते हैं S T double R steer. भेड़ प्रजनन की क्रिया को बोलते हैं ट्यूपिंग, ट्यूपिंग, ट्यूपिंग। रबर के छलने द्वारा यानी सात दिन तक ये चलता है, यानी बुल के, बुल के अंडाशय को रबर के, रबर के धागों से बांध दिया जाता है, जिससे कि उसकी नसें ब्लॉक हो जाती है और धीरे धीरे उसमें जो नसें होती है उसमें रक्त बहना बंद हो जाता है और फिर वो बंध्याकरण हो जाता है। ये प्रक्रिया सात दिन तक चलती है। आउटब्रीडिंग समागम एक ही नस्ल के दो असंबंधित पशुओं का सांड द्वारा प्राकृतिक प्रजनन विधि द्वारा संचालित, इसको बोलते हैं ब्रुसेलोसिस। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा भाई? गाय में मध्य चक्र होता है अठारह से चौबीस दिन पड़ चुके हैं। बकरी की औसत गर्भकाल होती है, बकरी की ज्यादा होती है एक सौ अड़तालीस से एक सौ छप्पन दिन। भेड़ में मध्य चक्र होता है सोलह पॉइंट पांच दिन, अरे सत्रह दिन मानो आप बिल्कुल। दो कुबड़ वाला ऊंट उसको बोलते हैं विक्टेरियन, एक कुबड़ दो कुबड़ वाला विक्टेरियन, विक्टेरियन।
दूध की रानी सानेन सानेन, दूध की रानी सानेन सानेन, यानी सानेन है दूध की रानी। दूध का हिमांक, हिमांक जमता कब है? अरे वो तो क्वथनांक था 110, ठीक है, सौ, सौ पॉइंट वन फाइव जीरो, ये तो क्वथनांक था उसका। ये हिमांक है माइनस बावन डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस जीरो पॉइंट बावन है, यहाँ पर बावन मत मान लेना है, और जीरो पॉइंट छप्पन तक होता है। पक्षियों की कलंकी को काटना डुबिंग कहलाता है और मुर्गी की चोंच काटना डिबलिंग कहलाता है और दूध में प्रोटीन के पायस के रूप में होता है और सुअर के युवा नर को बॉइलिंग कहते हैं। और नबजर की ये N A N B A G R की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी, राजस्थान का पहला मत्स्य अभ्यारण्य उदयपुर के अंदर है। एफ एम डी प्रकोप वर्षा ऋतु की वजह से होता है। भेड़ों का समूह फ्लॉक कहलाता है। बकरी के नवजात को किड कहते हैं। गाय का समूह H E R D herd कहलाता है। चलो भाई आगे चलते हैं। ये हालांकि पढ़ चुके हैं हम, फिर भी वापस दोहरा लेते हैं। गाय के कोलेस्ट्रॉल में कोलेस्ट्रॉल होता है ना, उसमें 12.8 प्रतिशत प्रोटीन होता है। 9 से 12 सप्ताह के चूजे को रोस्टर कहते हैं। सुअर में सुअर के नमकीन मांस को बेकोन कहते हैं। कृत्रिम योनि में वीर्य विसर्जित करने के लिए 45 डिग्री का कोण होना चाहिए। दूध दोहने की अंगूठा विधि को नकलिंग कहते हैं। हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में। पशु को आहार भार या आहार, देखो जो आहार देते हैं ना वो भार के आधार पर देते हैं। ज्यादा मोटी गाय भी तो चारो ज्यादा चारो खाए, ज्यादा मोटी भैंस भी तो चारो दे, ठीक है, बिल्कुल। आगे बात करते हैं गुणसूत्रों की संख्या की। मवेशी को गुणसूत्र, बकरी का वयस्क बक कहलाता है। गोजातीय जनसंख्या ब्राजील में सबसे ज्यादा है। हिपर की बात करते हैं, पहले प्रसव से पहले युवा मादा मवेशी को बोलते हैं। गर्बर टेस्ट, दूध में पाया जाने वाला वर्षा को प्राप्त नहीं है, नहीं वर्षा का जो पता लगाने के लिए गर्बर टेस्ट का प्रयोग करते हैं। चलो आगे चलते हैं भाई फटाफट। राजस्थान पहला स्थान है बकरी और ऊन के मामले में। ऊन सबसे ज्यादा जैसलमेरी बकरी की होती है। मेमने, मेमने की पूंछ काट करना डोकिंग कहलाता है। मुंह पका खुर पका परजीवी है के कारण होता है ये। भारत में पाई जाने वाली ऊंट के कुबड़ युक्त अरेबियन जाति को सामान्यतः ड्रोम ड्रोमेडरी कहा जाता है। वर्षा की मात्रा सबसे अधिक भेड़ में होती है। आगे चलते हैं। राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र कहाँ भाई? ऊँट बीकानेर के अंदर है। कहाँ है? बीकानेर के अंदर है। चलो आगे चलते हैं। एनडीआरआई की संस्थान कहाँ है? करनाल में। गोवंश के पशु में तेरह जोड़ी पसलियां होती है। जुगाली करने वाले पशुओं में यथार्थ सत्य आमाशय नहीं, देखो सत्य आमाशय पाया जाता है जो जुगाली करते हैं, रुमेन भाग से वापस आता है, आपको पता हो तो, ठीक है, उसमें ही भंडारित होता है भोजन, इसको बोलते हैं एमोमेसन। मूत्र में आरबीसी उपस्थित होता है, इसको बोलते हैं हिमेचूरिया। पशु गणना 2022 के अनुसार उन्नीसवीं पशु गणना थी ये 2022 में। कोप्रोफेजिया पशु द्वारा स्वयं का या अन्य पशु का गोबर खाना कहलाता है। गर्भपात बुसेलोसिस का लक्षण है। रेड वाटर रोग बेबिसियोसिस कहलाता है। सरा रोग ऊंट में होता है, किसके कारण? रोगजनक है ट्रिप्नोसोमा इनानमी।
मिल्क फीवर भी हम पढ़ चुके हैं, मेटाबॉलिक रोग के कारण होता है। कपास के पौधे में पाया जाने वाला विषाणु होता है गोसिपियन, बिल्कुल गोसिपियन पूछते हैं। ट्रेविस से थोड़ा, ट्रेविस से घोड़ा नियंत्रित होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं। रिफुस विधि गाय को नीचे गिराने की है। एक ही नस्ल के जानवर को आपस में रिश्तेदार नहीं हो सकते, इसको बोलते हैं ब्रीडिंग, बाह्य क्रॉसिंग। घोड़ों में गुणसूत्र की संख्या चौसठ होती है। सबसे ज्यादा जो सीमन की मात्रा मिलेगी सुअर मिलेगी, सुअर में मिलेगी। ये बात करें यहाँ पर एलएनजी द्रव नाइट्रोजन का तापमान नाइन्टी माइनस एक सौ छियानवे डिग्री होता है। घोड़ी में ब्याने की प्रक्रिया को फोलिंग बोलते हैं। भैंस में मध्य चक्र इक्कीस दिन होता है, गाय में पंद्रह से बीस दिन होता है, चौबीस दिन होता है, सॉरी अठारह से चौबीस दिन। वे औषधियाँ जो गर्भाशय के संकुचन को बढ़ा देती है, गर्भाशय के संकुचन को बढ़ाने वाली औषधि को बोलते हैं इकबोलिस्ट। ओस पेनिस हड्डी कुत्ते में नहीं पाई जाती है, ओस पेनिस हड्डी कुत्ते में नहीं पाई जाती है। मुर्गियों में आवाज उत्पन्न करने वाला अंग रिसिंग कहलाता है। पशु पोषण आहार प्रयोगशाला जामडोली जयपुर के अंदर है। गोमती सागर पशु मेला झालावाड़ में लगता है। ध्यान रखना, वुड टंग लक्षण एक्टिनोबैसिलोसिस है। अच्छी साइलेज का पीएच मान चार पॉइंट दो से चार पॉइंट पाँच होता है। तांबे जैसा रंग भदावरी भैंस का है। बकरी का गर्भकाल एक सौ पचपन दिन होता है। सुअर का मांस पोर्क कहलाता है। मुर्गी का तापमान एक सौ सात डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ठीक है, बकरी ब्याने की प्रक्रिया को किडिंग बोलते हैं। किड है बच्चा ये बकरी। बी ट्वेल्व का, बी ट्वेल्व का नाम क्या है भाई? साइनोकोबालिन। ठीक है, गाय में गुणसूत्र साठ होते हैं, ध्यान रखना। घोड़े में चौसठ होते हैं, अभी हमने पढ़ लिया। सर्वप्रथम खोज एंटीबायोटिक की पेनिसिलिन की हुई थी। रेक्टोयूनिक यानी कृत्रिम गर्भाधान किसमें होता है? भैंसों में। हड्डियों में कैल्शियम और फास्फोरस का अनुपात होता है भाई आपके एक पॉइंट दो पॉइंट एक। कैल्स हड्डियों में कैल्शियम दो अनुपात में दो, कैल्शियम और फास्फोरस दो अनुपात एक में रहता है। रत्नक दांत मवेशी और भैंस में अनुपस्थित होता है। रत्नक यानी काटने वाले, चीरने फाड़ने वाले, चीरने फाड़ेंगे क्यों? ये तो चारा खाते हैं। चीरने फाड़ने का काम तो मांसाहारी जंतु करते हैं। वैसे घोड़े में श्वसन की दर होती है आठ से बारह मिनट प्रति मिनट। सवाई चाल या तेज दौड़ने वाले बैल कांकरेज नस्ल के होते हैं। अरे बैल कांकरेज नस्ल के तेज दौड़ता है। मादा पशु के गर्भ धारण की अवधि होती है बारह से चौदह, बारह से अठारह घंटे। मेरिनो भेड़ की नस्ल है, परंतु ये स्पेन की है, मूल स्पेन की है। अरे दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि है पूर्ण हस्त दोहन, बिल्कुल। बकरी के दूध में विटामिन सी की मात्रा होती है भाई साहब। गर्भकाल होता है एक सौ अड़तालीस से एक सौ छप्पन दिन। भेड़ और बकरी का गर्भकाल सेम ही है, उसका 150 है, इसका 148 से 150 है। दूध का क्वथनांक सौ point one five zero degree centigrade. भेड़ का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओविस एरिस। भेड़ का समूह फ्लोक कहलाता है और भैंसों में श्वसन गति होती है पंद्रह से बीस।
चलो भाई, किस भैंस के, किस भैंस के सींग हसियानुमा होते हैं? सूरती गुजरात के। सींग रोधन की तीन विधियाँ होती है, कास्टिक विधि, रासायनिक बी हार्न विधि और आरी द्वारा काट कर। आरी से काट देंगे। सींग के छल्ले गिनकर पशु की आयु ज्ञात की जाती है। सींग के छल्ले गिनकर किसकी आयु ज्ञात की जाती है? पशुओं की। ठीक है, चलो भाई आगे चलते हैं। गाय का नवजात बछड़ा कोप कहलाता है। गायों में दूध निकालने का सर्वोत्तम तरीका होता है फिस्टिंग। गाय गाय के ही गाय के घी में वर्षा लगभग देखो निन्यानवे प्रतिशत होती है। बकरी में औसत मंदकाल मध्य चक्र इक्कीस दिन चलता है, बाकी गर्भकाल एक सौ पचास दिन होता है इसमें। ये आ गया ना यहाँ पर गर्भकाल, देखो बकरी का गर्भकाल 150 दिन बताया मैंने, 280 होता है गाय का, भैंस का 300, सब भैंस का ज्यादा होता है 308, उससे ज्यादा घोड़ी का होता है 340 दिन, सुअर का तो 112 दिन होता है, और भैंस और बकरी एक कम 150 दिन हम ब्याह जाए। ठीक है, कुत्ते का तिरसठ दिन होता है, ध्यान रखना। सबसे ज्यादा घोड़ी का है, उसके बाद गाय भैंस का है, भैंस का 308, गाय के 280, ये ध्यान रखना। घोड़ी का 340 है। खीस, खीस में देखो प्रोटीन होता है सबसे ज्यादा, और खीस का आपेक्षिक घनत्व होता है one point zero four four zero से लेकर वन पॉइंट जीरो अस्सी। दूध का पीला रंग केराटिन के कारण, सफेद रंग कैल्शियम के कारण, मिठास लैक्टोज के कारण। लैक्टोज शर्करा किससे बनी होती है? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से बनी होती है, ध्यान रखना बस। मुर्रा और सुरती नस्लों के संकरण से विकसित भैंस की नस्ल को बोलते हैं मेहसाणा, यानी मुर्रा और सुरती नस्ल का ये कॉम्बो क्रॉसिंग। बछड़ों के जन्म के समय नेवल कॉर्ड में इस्तेमाल होने वाला <coughs> सामान्य नी संक्रामक है पोटेशियम परमैंगनेट। जहरबाद रोग ये आ चुका है क्वेश्चन, क्लोस्ट्रीडियम इसका रोगजनक है। मक्खन एवं घी में विशेष सुगंध का कारण क्या है? डाई एसिटिल। दूध में वर्षा परीक्षण की उत्तम विधि है गर्बर विधि, ये पढ़ चुके हैं। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ को होती है, ठीक है, एनडीडीबी, एनडीडीबी द्वारा गुजरात। दूध में प्रोटीन कोलाइडी निलंबन के रूप में रहता है। दूध में स्टार्च मिलावट की जांच आयोडीन विलयन से की जाती है, पढ़ चुके हैं। आगे बात करते हैं श्वसन गति बकरी की होती है बारह से बीस। चलो आगे बात करते हैं। मीठे साइलेज में लैक्टिक एसिड की मात्रा ज्यादा होती है। टोगनबर्ग बकरी का मूल स्थान स्विट्जरलैंड है। पशु आवास की लंबाई पूर्व से पश्चिम की ओर होती है। पशु के लिए तारपीन का यूज करते हैं सुअर सूजन को, सूजन को मलने में। पेचिश रोग, पेचिश रोग ठीक होता है दही के उपयोग से। उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार भारत में दुधारू गाय एवं भैंसों की आबादी अस्सी पॉइंट बावन मिलियन, अस्सी पॉइंट फाइव टू मिलियन है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? करनाल के अंदर है, ठीक है। दूध अनुसंधान भी यहीं पर है, केंद्रीय गोजाति प्रजनन फर्म भी यहीं पर है, ठीक है, और राष्ट्रीय पशु अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो भी यहीं पर है, ध्यान रखें। दूध में राजस्थान इंडिया में दस प्रतिशत दूध का उत्पादन करता है राजस्थान।
कुल प्रशोधन 525 मिलियन है, ध्यान रखना। आईसीएमआर प्रतिदिन प्रति व्यक्ति दूध मात्रा लगभग कहता है, आईसीएमआर कहता है कि भाई लगभग एक आदमी को 300 ग्राम दूध लेना चाहिए। गर्बर विधि वर्षा का मापन करता है 10 पॉइंट, ये मात्रा के हिसाब से। दूध, ताजे दूध का पीएच मान 6.7 होता है। कोलेस्ट्रॉल में विटामिन ए होता है। ब्यूटीरोमीटर दूध की चिकनाई का अंश का पता लगाने के काम आता है। मक्खन में वर्षा की मात्रा 80 परसेंट होती है, जर्सी गाय में चार परसेंट है। दूध नमूने में गाय दूध या भैंस की दूध की पकड़ होती है किससे? हंसा परीक्षण से। हमने आपको बता दिया था गाय और भैंस के दूध का अंतर जानना। गाय के दूध में वर्षा तीन पॉइंट पाँच होती है। दही जमने में उपयुक्त टेम्परेचर 21 डिग्री पर जम जाता है दही, ठीक है। और गर्मियों में थोड़ा जल्दी जमता है, सर्दी में लेट जमता है। गर्मियों में आठ घंटे लगेंगे, सर्दियों में दस घंटे लगेंगे। दूध मापी में निशान लगे होते हैं तो बिल्कुल जीरो से चालीस तक लगे होते हैं। ऊँटनी के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है, मधुमेह के इलाज में काम में लेते हैं। साधारणतया घी में सेपोनिफिकेशन मान ये आपकी बात करें 200 से कम नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखें। क्रीम निकालने हेतु दूध का तापमान 30 डिग्री होना चाहिए। गाय के प्रसव के बाद दूध को कोलेस्ट्रम कहा जाता है, जिसमें विटामिन ए खनिज होते हैं, विटामिन ए होता है कोलेस्ट्रम। गाय की दूध नाड़ी में खून होता है। गाय की दूध की जो नाड़ी होती है उसमें हमेशा ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि हर समय दूध रहेगा, दूध खत्म होने के बाद खून ही बचता है, तो बिल्कुल खून होता है उसमें। भेड़ के दूध में विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है, ध्यान रखना। पनीर में शुष्क पदार्थ के आधार पर न्यूनतम न्यूनतम वर्षा पचास परसेंट होनी चाहिए। भैंस प्रजाति भैंस प्रजाति का उद्भव स्थान भारत है। पुंगल है, जैसलमेरी है, चोकला है, ये मारवाड़ी है, भेड़ की नस्ल है, ठीक है। अंडा उत्पादन में मुर्गी की कौन सी नस्ल का विश्व में प्रथम स्थान है? तो ध्यान रखना व्हाइट लेग हॉर्न। पश्मीना नस्ल की बकरी होती है जिसकी ऊन फेमस है, कालीनें बनाई जाती है। मुर्गी की द्विप्रजनन नस्ल इसको बोलते हैं रोड आइसलैंड रेड। भैंस भैंस जो सबसे ज्यादा दूध देती है मुर्रा नस्ल की भैंस देती है। कर्षण प्रयोजन ये नागौरी नस्ल का है। प्रजनन के उपयोग में आने वाले नर आव को स्टेलियन कहते हैं। चलेगा दोस्तों, ये लगभग हम हजार क्वेश्चन के आसपास कर चुके हैं। तो कैसा रहा एक्सपीरियंस? आपको थोड़ा ऐसा लगा होगा कि मैंने स्पीड में बताया है, परंतु समय के हिसाब से बताना पड़ता है, एग्जाम का टाइम कम है। आप वीडियो को आप आराम से भी करके देख सकते हैं, आप दो बार देखें, तीन बार देखें, इनमें से आपको क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। चलेगा, अच्छा लगा हो तो बिल्कुल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आपके सुझाव आप देना चाहें तो भी आप दे सकते हैं। ये आप ही का चैनल है। Thank you.